Hello Friends, BP8-CET की परिक्षा देने वाले सभी स्टुडेंट्स को आपका अपना YouTube चैनल Total Physical Education के द्वारा धेर सारी शुबकामना है Best of luck to all those students who are appearing in the BP8-CET exam 2021 and 22 दोस्तों उम्मीद करता हो आपकी BP8-CET exam से संबन्द की preparation हो गई होगी सबसे पहले तो आपको CT exam के लिए mentally और physically दोनों तरीके से आपको prepare रहना है mentally इसलिए क्योंकि आपका 50 number का online test है और physically इसलिए क्योंकि आपका fill test जो की 50 number का होने वाला है तो दोस्तों 50 number के online test के लिए जब आप जाएंगे तो वहाँ पे पूरे questions attend कीजिएगा क्योंकि वहाँ पे किसी भी प्रकार का negative marking नहीं है इसलिए आप risk ले सकते हैं और पूरे के पूरे 50 questions वहाँ पे आप attend कर सकते हैं दोस्तों अगर fill test की बात करें तो fill test के 50 numbers होते हैं 50 number की fill test की test होती है और यह total 50 numbers depends on your performance आप किस प्रकार का performance देते हैं इसके उपर आपके पूरे के पूरे 50 numbers depend करते हैं अगर आपकी online test अच्छी नहीं जाती है आपकी online exam अगर अच्छी नहीं होती है तो डरने की जरूरत नहीं है क्योंकि आपको और एक chance है 50 number की fill test के अंतरकत सबसे जादा numbers oriented यह test होती है इसके अंतरकत यह जो पूरे के पूरे 50 number है यह पूरे 50 number आपके हाथ में है दोस्तों तो इसलिए आपको उस दिन जिस दिन आपका fill test रहेगा आपको पूरा जोर लगा के पूरा दमखम लगा के आपको test देनी है और जादा से जादा number cover करने है जो दोनों exam का hall ticket है with invigilator sign candidate sign और invigilator sign यह दोनों sign किया गया जो hall ticket है दोनों exam का यह दोनों hall ticket आपको संभाल के रखना है इसका कारण यह है कि जब आपका CET exam हो जाता है CET exam होने के बाद फिर आपका merit list लगता है आपका result declare होता है result declare होने के बाद फिर आपको original documents upload करने के लि करते हैं उस समय जब आप original documents upload करते हैं तो उस समय आपको original documents के साथ-साथ आपको यह दोनों hall ticket with invigilator sign और candidate sign का यह दोनों hall ticket दोनों exam के hall ticket आपको original documents के साथ upload करने होते है CET site पर ठीक है जो CET cell के द्वारा CET cell में जो आपने application form आपका fill किया है तो वहाँ पर और एक tab open होता है जैसे जैसे exam आपके आगे बढ़ती है तो वहाँ पर tab open होते जाते हैं तो उस समय आपको वहाँ पर यह दोनों hall ticket क्या करने पड़ते हैं अप्लोड करने पड़ते हैं अच्छी condition में ठीक हैं तो इसलिए बहुत सारे student हर साल यही गलतिया करते exam होने के बाद वह कहीं पर भी वह hall ticket डाल देते carelessly कई भी भी रख देते तो समय पे वह hall ticket नहीं मिलते और बहुत बड़ी problem create हो जाते हैं इसलिए दोनों hall ticket आपको संभाल के रखना है दूसरी सुचना यहां पर यह है दोस्तों कि जब आपकी यह दोनों exam हो जाएगी online test और field test यह दोनों exam होने के बाद आगे की procedure क्या रहने आगे आपको क्या करना है इससे संबंदित पूरी जानकारी time to time पूरा update आपके अपने total physical education इस YouTube चैनल पे पूरी जानकारी आपको दी जाएगी time to time update आपके सामने यहां पर प्रस्तूत किया जाएगा तो इसलिए जिनोंने अभी तक चैनल को सब्राइब नहीं किया उनसे मे स्टुडेंट्स को फिर से एक बार best of luck बहुत बहुत शुब कामना है परिक्षा के लिए और जादा से जादा नंबर लीजिए अच्छे एग्जाम दीजिए अच्छा performance दीजिए फिल्टेस में और अच्छे नंबर लीजिए और अपना admission confirm कीजिए चलिए दोस्तों मिलते ह अगले वीडियो में नई जानकारी के साथ तब तक के लिए अलविदा